Fifteen, if P and Q are two integer, P और Q दो ऐसे Integers हैं such that P is the predecessor of Q, P और Q दो इंटीजर हैं, P is the predecessor of Q, P क्या है प्रीडिसेसर मतलब जैसे मान लीजिए एक नंबर है, रफली एक्सप्लेन कर रही हूँ अभी मैं, एक नंबर है आपके पास फाइव, ठीक है, फाइव एक नंबर है, इसका प्रीडिसेसर क्या होगा फोर, मीन्स प्रीडिसेसर मतलब एक नंबर कम, फाइव है उसका एक नंबर कम कौन सा होगा फोर होगा। तो इसी तरह से P और Q दो नंबर हैं, ऐसे Integers हैं, इसमें से P क्या है predecessor of Q, then P minus Q is equal to P minus Q क्या होगा, ठीक है, मैं मान रही हूँ लेट Q, क्योंकि हमें क्या बोला है P is the predecessor of Q, P क्या है एक नंबर कम है Q से, let Q is equal to five, ये मैं एग्जांपल ले रही हूँ, Q की वैल्यू कितनी है फाइव, तो P कितना होगा एक नंबर कम, तो क्या होगा एक नंबर कम फाइव से फोर। तुमने पूछा है then P minus Q, P minus Q की वैल्यू क्या होगी, P हमारा कितना है फोर है और Q कितना है माइनस बोला है फाइव, तो माइनस कीजिए एक फोर और एक फाइव है, तो माइनस कीजिए फाइव में से फोर क्या तो वन, और साइन किसका लगेगा बड़े नंबर का, तो कितना आया देखिए इसमें से कौन सा ऑप्शन डी आया। एक एग्जाम्पल और दे रही हूँ, इनने बोला है P एक नंबर छोटा है, P प्रीडिसेसर है Q का, तो हम ले लीजिए Q को टेन, ये Q टेन है तो P कितना होगा नाइन, उनने क्या बोला है P minus Q, P minus Q की वैल्यू निकालनी है, तो P कितना है नाइन और Q कितना है टेन, अब टेन में से नाइन गया तो कितना बचेगा वन, और साइन किसका लगेगा बड़े नंबर का, तो जब भी लेंगे कोई भी नंबर लीजिए आपका आंसर हमेशा क्या आएगा वन, तो इसका आंसर है minus one. Which sum is not negative, इनमें से कौन सा सम है जो नेगेटिव नहीं होगा, जिसमें आंसर आपका माइनस में नहीं आएगा। देखिए सॉल्व करने की जरूरत है, अगर मल्टीपल चॉइस में आता है तो सॉल्व क्यों करना, सिंपल देखिए ये माइनस का है और ये भी माइनस का है, तो अगर आप दोनों को प्लस करेंगे, देखिए प्लस दिया है, माइनस माइनस वैसे भी क्या होता है प्लस, और साइन लगेगा माइनस का, तो ये तो नेगेटिव में आया। देखिए ये माइनस सेवेंटी है और ये प्लस सिक्सटी फाइव है, एक माइनस है और एक प्लस है, तो क्या आएगा माइनस होगा, और साइन किसका लगेगा बड़े नंबर का, तो इसका आंसर भी क्या आएगा माइनस में आएगा। अब यहाँ देखिए एक प्लस है और एक माइनस है, हाँ, यहाँ पर माइनस होगा और साइन किसका लगेगा बड़े नंबर का, बड़ा कौन सा है एटी टू, एटी टू के साथ क्या लगा है प्लस, तो उसका आंसर क्या आएगा पॉजिटिव। तो उन्हें पूछा इनमें से कौन सा नेगेटिव नहीं होगा, तो सी हमारा आंसर है।